राम राम। आज से हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय दो सांख्य योग के श्लोक अर्थ सहित शुरू करेंगे। ओम श्री श्री का अर्थ हुआ श आधा शंकर जी वाला और र पूरा, उस पर बड़ी की मात्रा श्री, पर दोनों अक्षर पूरे, दोनों में अमिक्स करेंगे पर, माँ के साथ आधा त मात, म में अमिक्स करेंगे मने, परमात्मने, न म दोनों अक्षर पूरे, दोनों में अमिक्स करेंगे नम, म में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, नमः। ओम श्री परमात्मने नमः। अथ, थ में अमिक्स करना, अथ द्वि, द्वि का अर्थ हुआ द आधा और व पूरा, व पे ई की मात्रा तो क्या बन गया द्वि, द्वि के बाद में ती की मात्रा बड़ी लंबा खींचना है, द्वितीयो, यो के बाद में अवग्रह, आपको योग की मात्रा को लंबा खींचना है, द्वितीयोध्या, ध आधे के साथ या ध्या, और य पूरा य में मिक्स करना है य, य में आ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ना है ह, द्वितीयोध्यायः। अथ द्वितीयोध्यायः। ओम श्री परमात्मने नमः। अथ द्वितीयोध्यायः। अब श्लोक शुरू करते हैं। सन, स के ऊपर बिंदी, आधा न सन, ज य दोनों अक्षर में अ मिक्स करेंगे, संजय उवाच में अ मिक्स करेंगे उवाच, संजय उवाच। पहला चरण त, त पे अनुस्वार आधा में तम, त में अ मिक्स करेंगे तथा, क्री, क्री का अर्थ हुआ क आधा और नीचे री से ऋषि की मात्रा, क्री के आर आई, प में अ मिक्स करेंगे कृपया, वी के साथ आधा षटकोण वाला विष्ट, ट में अ मिक्स करेंगे विष्ट। पहला चरण रिपीट, तम तथा कृपया विष्ट। दूसरा चरण म में अ मिक्स करना है म, श्रु का अर्थ हुआ श शंकर जी वाला आधा और र पर छोटे ऊ की मात्रा, श्रु, मश्रु, पू की मात्रा बड़ी लंबा खींचते हुए ना के ऊपर जो आधे र की मात्रा उसको पू के साथ पूर्णा, पूर्णा, मश्रु पूर्णा, कुलेक ले के साथ आधा क कर रहे हैं कुलेक, और श पूरा श में मिक्स करना है, श ण के साथ आधा मरणम, कुलेक्षणम। ये आधा क और श से षटकोण पूरा, ये दोनों मिलके क्षत्रिय बनाएंगे। तो यहाँ पर उन दोनों क्षत्रिय का विभाजन करके आधा क ले के साथ बोल दिया और श पूरे में अ मिक्स कर दिया। सेकंड चरण रिपीट करेंगे, मश्रुपूर्णाकुलेक्षणम। पहला और दूसरा चरण साथ में, तम तथा कृपया वेष्ट मश्रुपूर्णाकुलेक्षणम। तीसरा चरण, वी वी की मात्रा छोटी लंबा नहीं खींचेंगे, शी की मात्रा बड़ी लंबा खींचना है, विशी ऐसे। द के साथ आधा न दंत में अ मिक्स करेंगे, दंत, विषीदंत मिद। शब्द पूरा आने के बाद द पे अनुस्वार आधा म, विषीदंत मिदम वा, क आधे के साथ य पूरा क्य, वाक्य। तीसरा चरण रिपीट, विषीदंतमिदं वाक्य। चौथा चरण, मुवा च में अ मिक्स करेंगे, मुआ च, म में अ मिक्स करेंगे मधु, सु की मात्रा बड़ी लंबा खींचना, सु, द और न दोनों में अ मिक्स करेंगे, सु द न, न में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, मधुसूदन। चौथा चरण रिपीट, मुवाच मधुसूदनः। तीसरा और चौथा चरण साथ में, विषीदन्तमिदं वाक्य मुवाच मधुसूदनः। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ, मात्राओं का विशेष ध्यान रखना है। संजय उवाच तं तथा कृपयाविष्ट मश्रुपूर्णाकुलेक्षणं विषीदन्तमिदं वाक्य मुवाच मधुसूदनः। एक बार फिर से, संजय उवाच तं तथा कृपयाविष्ट मश्रुपूर्णाकुलेक्षणं विषीदन्तमिदं वाक्य मुवाच मधुसूदनः। सबसे पहले हमने अध्याय द्वितीय के प्रारंभ में भगवान की वंदना की ओम श्री परमात्मने नमः के द्वारा। अब संजय उवाच यानी संजय बोले, तम, तम यानी अर्जुन के प्रति, तम का अर्थ वैसे उन होता है या उन किसके लिए, अर्जुन के लिए आए, इसलिए अर्जुन के प्रति, तथा यानी वैसी, कृपया विष्ट और मशरू का जो म आधा है उसको विष्ट के साथ जोड़ के कृपया विष्टम बना देंगे, और म के साथ जो अ मिक्स किया था उससे आगे का शब्द अश्रुपूर्णा कुलेक्षणम बन जाएगा। तो कृपया विष्टम, फिर ये विभाजित होके बनेगा कृपया धन आविष्टम। आ और आ की मात्रा मिलकर आ ही बनता है, इसलिए कृपया विष्टम बना। कृपया यानी कायरता से और आविष्टम यानी व्याप्त हुए। अब अश्रुपूर्णा कुलेक्षणम अश्रुपूर्णा कुलेक्षणम यानी आंसुओं के कारण जिसके आँखों की या नेत्रों की देखने की शक्ति अवरुद्ध हो रही है। जब आप ज़्यादा रोते हैं तो रोते रोते आपके आंसू इतने आंखों में भर जाते हैं कि आप सामने वाले को देख नहीं पाते, इसलिए देखने में अवरुद्ध पैदा होता है। विषीदंतमिदम, इसमें भी मिदम का जो म है उसको विषीदंत के साथ जोड़ेंगे तो क्या बना? विषीदंतम, यानी जो कि विषाद कर रहे हैं। म में ई की मात्रा थी तो इदम यानी यह। आगे वाक्य मुँह, मुँह वाचक का जो म है उसको वाक्य के साथ जोड़ेंगे क्या बना? वाक्यम यानी वचन। म में उ की मात्रा उवाच बोले। मधुसूदन भगवान मधुसूदन। क्या अर्थ निकला? संजय बोले, वैसी कायरता से व्याप्त हुए उन अर्जुन के प्रति जो कि विषाद कर रहे हैं और आंसुओं के कारण जिनके नेत्रों की देखने की शक्ति अवरुद्ध हो रही है, भगवान मधुसूदन यह वचन बोले। क्या बोलेंगे? वो भगवान आगे श्लोक दो से बोलना शुरू करेंगे। तो इस तरह अध्याय एक को यहाँ से कनेक्ट करेंगे। हमने पिछले अध्याय में सुना था कि अर्जुन ने जब भगवान श्री कृष्ण को दोनों सेनाओं के मध्य रथ खड़ा करने को कहा और जब उन्होंने भीष्म पितामह और द्रोणाचार्य और अपने परिवार के लोगों को खड़ा हुआ देखा तो उन्होंने ये समझ लिया कि युद्ध में जब मेरे परिवार के लोग मारे जाएंगे तो इससे मुझे भारी पाप लगेगा, मित्रों के साथ द्रोह करने से मुझे दोष लगेगा। इसलिए अर्जुन ने अनेक प्रकार की दलीलें और युक्तियाँ जो अध्याय एक में प्रस्तुत की थी, उसके पश्चात अंत में भगवान श्री कृष्ण से अपना निर्णय सुनाया कि मैं युद्ध नहीं करूँगा। और उसके पश्चात वे अपने धनुष बाण सहित उनको धनुष बाण को छोड़कर रथ के मध्य भाग में बैठ गए थे। उस समय वे शोक से मग्न थे। इसीलिए अब अर्जुन जो शोक से निमग्न हैं उनके प्रति भगवान क्या बोलेंगे, वो ऐसा कहकर संजय इस अध्याय की स्टार्टिंग कर रहे हैं। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूं नहीं। नारायण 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 नारायण।